Matilda started to leave the classroom with the rest of the students. Matilda ने भी दूसरे बच्चों के साथ उसने क्लासरूम से वो बाहर निकलने लगी। But as she passed Miss Honey, लेकिन जब वो मिस हनी के पास से गुजरी, she paused, वो रुकी, and her twinkling eyes, twinkling means we can say shining, और उसकी जो शाइनिंग आईज थी, मेट द टीचर्स आईज, उसकी आंखें जो है टीचर की आंखों से मिली, नजरें मिल, मिलना, नजरें मिलाई। Miss Honey ran forward, Miss Honey जो है आगे की तरफ बढ़ी, and gave the tiny child a great big hug, और जो है उन्होंने उस छोटी बच्ची को एक बहुत बड़ा हग किया, गले से लगाया उसे। Miss Trunchbull was the abusive aunt of Miss Honey. Miss Trunchbull जो है मिस हनी की घटिया आंट चाची थी, आंट थी उसकी, घटिया, एक घटिया औरत थी एक वो। और क्या रिलेशन था उसका मिस हनी के साथ कि वो जो है मिस हनी की आंट थी। She had cheated Miss Honey of her family inheritance. Inheritance होता है विरासत। उसने जो है मिस हनी के साथ धोखे से, मिस हनी को धोखे से जो है उसकी फैमिली की जो विरासत थी उससे धोखे से उससे वो ले ली थी, मतलब उससे दूर रखा था, मतलब जो भी कुछ उसका हिस्सा था मिस हनी का जो विरासत में उसे मिलना था उसकी फैमिली के से, तो वो धोखे से जो है मिस ट्रंचबुल ने अपने पास रख लिया था। And as a result Miss Honey had to live a life of poverty, और इसकी वजह से जो है मिस हनी को जो है poverty means we can say गरीबी की एक लाइफ जो है उसे जीवन जो है गरीबी में उसे अपना जीवन गुजारना पड़ रहा था। Miss Trunchbull enjoyed punishing children. Miss Trunchbull जो है बच्चों को पनिश करना, उन्हें सजा देना, उसे बहुत मजा आता था, वो बहुत एंजॉय करती थी इन सब चीज़ों में। एंड बुलिंग अदर पीपल, और दूसरे लोगों को चिढ़ाने में, टीज करने में उसे बहुत मजा आता था। Matilda with the use of her extraordinary telekinesis. Telekinesis means होता है ability to move objects using mind. Mind को यूज करके चीज़ों को उठाना। सिर्फ माइंड में कोई ऐसी स्पेशल पावर थी जिसको यूज करके चीज़ों को वो उठा सकती थी। तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मतलब उसके अंदर ये स्पेशल पावर थी जो हर किसी के अंदर नहीं होती, not normal thing, this is telekinesis, ये पावर थी। और हैड रिवील्ड, और इस पावर की हेल्प से had revealed Miss Trunchbull's acts, इस पावर की हेल्प से रिवील्ड मीन्स होता है प्रेजेंटेड, उसने प्रेजेंट कर दिया था मिस ट्रंचबुल के एक्ट को, उसके किए धरे को उसने वो सामने ले आई थी। मीन्स बोर्ड पे जो लिखा जा रहा था चौक से, उससे बात क्लियर हो रही थी कि ट्रंचबुल को लौटाना है वो सब कुछ जो उसने मिस हनी से ले रखा है।
And taught her a big lesson और इस तरीके से MATILDA ने मिस ट्रंचबुल को एक बड़ा सबक सिखाया। Miss Honey was aware of Matilda's abilities और मिस हनी जो है MATILDA की एबिलिटीज़ के बारे में, इस पावर के बारे में वो जानती थी and knew exactly what had occurred in the class और वो जानती थी कि अभी जो हुआ था, जो ये सारा इंसिडेंट जो शेयर किया गया स्टोरी में कि ये जो है what had ये कैसे हुआ है क्लास में। Miss Trunchbull later returns all of Miss Honey's inheritance back to her. बाद में जो है मिस ट्रंचबुल ने मिस हनी को उसकी सारी विरासत वापस, उसकी जो भी कुछ उसने धोखे से हड़प रखा था प्रॉपर्टी वगैरह, वो सब उसको लौटा दिया back to her and leaves the town afraid that और फिर वो जो है वो टाउन छोड़ के चली जाती है। Afraid that ghost of Magnus की ये डर, इस डर के मारे कि कहीं जो है GHOST OF MAGNUS का जो भूत है might come looking for her ना आ जाए उसे ढूँढने के लिए, फिर से ना आ जाए, इस डर के मारे वो टाउन छोड़कर भी बाद में चली जाती है। इस इस टाइप से जो ये आपकी स्टोरी है जिसमें MATILDA जो लड़की है जिसके अंदर कुछ सुपरनैचुरल कुछ स्पेशल पावर्स थी, उनकी हेल्प से जो है वो उस लेडी को, उस चीप लेडी को, मिस ट्रंचबुल को एक लेसन सिखाती है और मिस हनी की हेल्प करती है। This is your story.